सो हेलो Pokemon फैंस यार, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ही होंगे। तो यार भाई लोग यार कल मैंने एक पोल किया था जिसमें मैंने पूछा था कि भाई कौन सा pokemon आप लोगों के लिए डिफिकल्ट है यूज़ करना। तो सब लोगों ने यार उसमें सबसे ज़्यादा जो वोट किए थे वो Supporter पे किए थे और उसके बाद जाके भाई डिफेंडर पे किए थे। तो यार हाँ यार ये बात थोड़ी सी सही है कि यार Supporter को यूज़ करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि भाई Supporter में बहुत सारे अलग अलग टाइप के pokemon है। तो भाई कुछ pokemon यहाँ पे डिफेंड और ट्रैप दोनों काम में आते हैं, कुछ यहाँ पे हीलिंग करते हैं, कुछ आपको इम्यून करते हैं। तो सब अलग अलग pokemon है, अलग अलग एबिलिटी है और उनको यूज़ करना भी अलग अलग है। तो यहाँ पे यार सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम लोगों के बीच में ये आती है कि भाई हम लोग यार यहाँ पे डिफेंडर लेते हैं, लेकिन भाई जो हमारे साथ के pokemon रहते हैं वो आते नहीं है, हम उनको बस डिफेंड करने के चक्कर में ही मर जाते हैं। और हमारा काम यही रहता है कि भाई जाओ अपने एल आई pokemon को भाई यहाँ पे डिफेंड करो और ख़ुद मर जाओ। तो सपोर्ट के नाम पे यही होता है और कुछ नहीं, और उस वजह से बहुत ज़्यादा मैच फ्रस्ट्रेटिंग हो जाता है। तो आप लोगों के मन में ये सबसे ज़्यादा आते ही होगा जब भी Supporter का नाम लेते हो। तो भाई इस वीडियो में आपको यही क्लियर करने वाला हूँ कि Supporter से आप इजी कैसे खेल सकते हो और भाई इसका यूज़ यार तुम रैंडम के साथ भी कैसे कर सकते हो और भाई कैसे यूटिलिटी बना सकते हो और भाई बहुत ज़्यादा आपके लिए इसको ईजी बनाने वाला हूँ मैं। तो उसके लिए पूरी वीडियो ज़रूर से देखना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना ताकि आप लोगों को ऐसा कंटेंट मिलता रहे। तो यहाँ पे देखो यार मैं एक रैंडम मैच खेल रहा हूँ और तुम्हें पता है रैंडम में ही सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है Supporter को लेके। अब देखो यहाँ पे मैंने इस pokemon को रोका और सारे के सारे pokemon हमारे पीछे की तरफ भाग गए। अब भाई मैं यहाँ पे मर सकता था, लेकिन मैंने थोड़ा सा ध्यान से खेला, उसको यहाँ पे थोड़ा सा मैंने पैरालाइज किया, उसके बाद पीछे बुला के भाई इसको वापस से पैरालाइज किया, जिससे कि भाई वो यहाँ पे मतलब स्लीप कर गया और दोनों ने मिलकर भाई पेल दिया। जबकि मेरी हेल्थ देखो, अगर मैं चाहता तो यहाँ से भाग सकता था, लेकिन अगर मैं भागता तो भाई वो यहाँ पे भाई फार्म कर जाता ज़रूरा, तुम्हें पता ही है, या फिर हमारे किसी भी टीममेट को मार सकता था। लेकिन मैं कम एचपी के बाद भी देखो यहाँ पे कितना टिका हुआ हूँ, क्योंकि भाई Supporter जो wigglytuff है इसकी हेल्थ यहाँ पे ज़्यादा होती है, तो मैं यहाँ पे डैमेज झेल सकता हूँ। और मैं अपने यहाँ पे टीममेट को पूरा सपोर्ट दे रहा था ताकि भाई यहाँ पे फार्म कर ले या फिर बंदों को मार सके। तो इस तरीके से थोड़ा सा यार Supporter के साथ में थोड़ा तुम्हें बिना डरे खेलना रहता है, चाहे आप मर जाओ लेकिन आपके टीममेट को यहाँ पे फुल सपोर्ट दो ताकि वो सामने वाले pokemon को मार सके। अब देखो Supporter की सबसे पहली बात ये होती है कि वो अपना जो भी साथ में टीममेट है उसको यहाँ पे फार्म करवाता है। आपकी जो लेवल है यार अपने साथ वाले टीममेट से कम होनी चाहिए, इसी हिसाब से तुम्हें खेलना है कि अगर तुम्हारी लेवल आपके टीममेट से ज़्यादा है तो आपको फार्म नहीं करना है, उसको फार्म देते रहना है। एक दो लेवल का डिफरेंस आपके बीच में होना चाहिए। और आपके साथ में अगर अटैकर रहता है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा फार्म कराओ, क्योंकि आपका काम क्या है, आपको यहाँ पे डैमेज डील करना है और सामने वाले pokemon को यहाँ पे थोड़ा सा स्टन वगैरह करना है, और जो बाकी का काम होगा ना मारने वारने का वो आपके साथ वाले अटैकर ही कर लेंगे आराम से। अब भाई यार यहाँ पे बात आती है कि Supporter को यूज़ करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो यार देखो कोई भी चीज़ सिंपल नहीं होती, लेकिन तुम्हें एक चीज़ बता दूँ भाई, अगर तुमने Supporter को सही से इस्तेमाल करना सीख लिया ना भाई, तो तुम आसानी से भाई मतलब गेम को जितवा सकते हो, क्योंकि एक Supporter बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है गेम के लिए, पूरा गेम ही यार वो जितवा सकता है यहाँ पे। तो तुम Supporter अगर तुम्हें सीखना हो, तुम्हें चलाना नहीं आ रहा हो, तो तुम प्रैक्टिस मोड में जाओ, और भाई वहाँ पे तुम सपोर्टर से खेलना सीखो, उसकी एबिलिटी ट्राई करो अलग अलग, जिससे कि आपको समझ में आ जाए क्या सीन है। और भाई सपोर्टर से जब भी खेलते हो ना तो ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई करो कि टीम के साथ में खेलो, क्योंकि भाई रैंडम के साथ में खेलोगे तो यार आप पक्का यहाँ पे फ्रस्ट्रेट हो जाओगे। क्योंकि मुझे पता है यार मैं रैंडम के साथ में बहुत ज़्यादा मैच खेलता हूँ। रैंडम में सीन ये होता है कि बंदे आते ही नहीं, आप सपोर्टर लेके बंदों को मारने जाते हो और बस मर के आ जाते हो, क्योंकि सपोर्टर ज़्यादा डैमेज नहीं दे सकता। और कितनी देर तक आप उनको स्टन कर लोगे, स्लिप करा दोगे, क्योंकि वो बंदे आके भाई मार ही देंगे। अब देखो यहाँ पर हमारे साथ में कोई भी अटैकर नहीं था, वरना ये जो रोटम था हम ईजी ले सकते थे। और यहाँ पे देखो हमारे साथ में था डिफेंडर, और मैंने पूरा पूरा ट्राई किया कि भाई यहाँ पे मैं रोटम को दूर रखूँ, लेकिन भाई यहाँ पे मैं तीन तीन बंदों के सामने क्या ही कर लेता। तो अब भाई मेरे को यहाँ से निकलना पड़ा, क्योंकि इनने देखो यहाँ पे पूरा का पूरा ये जो गोल था तोड़ दिया था, और अभी भी इनका रोटम बचा हुआ था। तो अब भाई मैं जितना हो सकता था उतना तो ट्राई करता इनको रोकने का, और तभी हमारे टीममेट यहाँ पे आ जाते। अगर ये भाई एक टीममेट भी पहले आ जाता ना तो ये रोटम भाई उन्हीं के ऊपर मारते हैं। लेकिन भाई यही तो सीन होता है यार, टीममेट आते नहीं है क्योंकि भाई आप रैंडम खेल रहे हो। तो यार सपोर्टर अगर आपको खेलना हो ना तो यार मैं तो यही सजेस्ट करूँगा कि भाई टीम बना के ही खेलो। टीम ना हो तो कम से कम डुओ खेलो। डुओ में यार सपोर्टर के साथ में इजी खेल सकते हो और बहुत अच्छा कॉम्बो बनता है। एक बंदा आपके सपोर्टर ले लेगा, एक बंदा कोई सा भी अटैकर ले लेगा या फिर ऑलराउंडर ले लेगा, जो भी उसको खेलना आता है। बाकी भाई सपोर्टर जो रहेगा ना उसके साथ में घूमेगा तो भाई पूरा का पूरा गेम यहाँ पे कंट्रोल कर सकता है। और इसका यार सबसे बेस्ट अगर मैं एग्जांपल दूँ ना तुम्हें तो यार एल्डिगोस वाली वीडियो अभी ऊपर फ्लैश होगी हुई होगी, वो जरूर से देख लेना। उसमें बस एक एल्डिगोस का यूज़ करके मैंने सरीना के साथ में पूरा मैच जितवा दिया और कितने किल के साथ में जीते तो वो भी तुम देख लेना, क्योंकि भाई एक सपोर्टर पूरा मैच जितवा सकता है, बस आपको एक टीममेट की ज़रूरत तो पड़ेगी जो कि आपके साथ में रहे, क्योंकि भाई सपोर्टर अकेला कभी कुछ कर नहीं सकता है, तुम्हें ये बात तो ध्यान होनी चाहिए। अब देखो यहाँ पे मैंने सोचा चलो पॉइंट डाल लेते कि तभी यहाँ पे काफ़ी सारे बंदे आ गए थे और यहाँ पे मैं पॉइंट नहीं डाल पाया। अब दूसरी बात आती है सपोर्टर के भी यार अलग अलग टाइप की एबिलिटी होती है। जैसे यहाँ पे विगलीटफ की बात कर लो तो ये क्या करती है, pokemon को स्लिप करवा देती है थोड़ी देर के लिए। तब तक यार तुम्हारे एल आई pokemon रहेंगे, तुम्हारे साथ वाले pokemon रहेंगे, वो क्या करेंगे उन बंदों को ईजी मार देंगे, क्योंकि भाई विगलीटफ एक एरिया में बंदों को यहाँ पे स्टन करके सुला सकती है। तो भाई बहुत ज़्यादा चीज़ एडवांटेज में हो जाती है ये, क्योंकि जब भी आप टीम फाइट लेते हो ना तो इसी टाइम पे अगर आपने बंदों को यहाँ पे सुला दिया एक सेकंड के लिए भी, तो एक सेकंड भी बहुत ज़्यादा मैटर कर जाता है टीम फाइट में। तो भाई यहाँ पे इसकी एबिलिटी ये है। अब यहाँ पे तुम एल्डिगोस की मानो तो यार वो क्या करता है, पूरी टीम को यहाँ पे हील करता है। तो अगर तुम पूरी टीम को यहाँ पे हील करोगे तो अगर तुम उनसे मरने नहीं दोगे तुम्हारी टीम को, तो कितना ज़्यादा वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है, कितना एडवांटेज दे देती है। अब देखो यहाँ पे मैंने सबको स्टन किया और आसानी से हमने यहाँ पे ड्रेडनो ले लिया। और इसी टाइम पे भी क्या होता है कि बहुत बार जब एनिमी आपको लगे कि यार ये बंदा यहाँ पे यूनाइट चला के भाई कुछ भी ऑब्जेक्टिव चुरा सकता है, या फिर जैसे तुम्हें रोटम मान लो, डेडनो मान लो या जेपडोस मान लो, तो वहाँ पे तुम अगर उसे सुला दोगे उस सेकंड के लिए और तब तक जो तुम्हारे बंदे वहाँ पे डेडनो वगैरह कुछ भी स्टील कर लेंगे, तो कितना ज़्यादा एडवांटेज हो जाता है उस चीज़ के लिए। और वहीं बात करूँ यार मिस्टर माइम की, तो यार वो भी देखो टॉप प्लेयर यूज़ करते, क्योंकि देखो वो एक तरीके से डिफेंडर और भाई उसके बाद एक ट्रैपर दोनों है, क्योंकि भाई वो क्या करता है शील्ड से जो शील्ड बनाता है उसकी, उससे क्या करता है, एक तो वो डिफेंड कर देता है, साथ में वो क्या करता है ट्रैप भी कर सकता है बंदे को। मतलब जब भी बंदा कहीं जाता रहे वापस से रिटर्न होता रहे तो उसको बीच में फंसा दो, उससे क्या होगा कि वो भाई जा नहीं पाएगा और वहाँ पे आप उसको आसानी से मार पाओगे। और भाई मिस्टर माइंड का डैमेज भी बहुत ज़्यादा होता है, तो वो एक तरीके से अटैकर प्लस डिफेंडर दोनों तरह से ही खेलता है। मेरे को तो मेरे को तो मतलब वो सपोर्टर लगता ही नहीं है, डिफेंडर अटैकर ही मानता हूँ मैं। उसका बहुत ज़्यादा डैमेज होता है, बस उसके साथ में थोड़ा सा यूज़ करना उसको थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन अगर तुम उसको यूज़ करना सीख जाओ ना भाई तो बहुत ज़्यादा ओपी है वो pokemon भी। तो मिस्टर माइंड का अगर आपको गेम प्ले चाहिए तो कमेंट में जरूर से बता देना। अब बात कर लेता हूँ यार मैं यहाँ पे ब्लेजी की। तो ब्लेजी क्या करती है आपको पता है, वो आपको यहाँ पे इम्यून कर देती है। इम्यून का मतलब जैसे आपने कभी फुल हील यूज़ किया होगा तो आपको पता है कि उससे क्या होता है कि आप क्राउड में जब भी जाते हो तो आप स्टन नहीं होते, किसी पॉइजन से स्टन नहीं होते, यानी वेनासोर के पॉइजन से मान लो आप, या फिर कोई आपको यहाँ पे अगर wigglytuff भी यहाँ पे स्टन करती है तो उससे भी आप बच सकते हो। तो वो चीज़ें जो रहती है ना यहाँ पे आपको ब्लेजी बचाती है। तो ब्लेजी का अगर यूज़ करते हो तो आप अपने टीममेट को यहाँ पे भाई इम्यून कर सकते हो, जिससे कि वो फाइट में बिल्कुल बिना स्टन हुए फाइट लेते रहे और भाई आसानी से भाई बंदों को पेल सकें। तो ऐसे भाई तुम्हें समझ के खेलना है कि कौन सा pokemon तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट है। अगर तुम सोलो खेल रहे हो तो मेरे हिसाब से एक तो एल्डिगोस तुम ले सकते हो या मिस्टर माइंड ले सकते हो। सोलो कॉन्क्यू के लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट रहता है, क्योंकि भाई वो एक तो डैमेज भी डेल करते हैं और भाई यहाँ पे मतलब वो एक अटैकर की तरह भी खेल सकते हैं कभी-कभी, और भाई ये पूरा सपोर्ट भी करते हैं। तो ये दो pokemon ऐसे हैं जो कि भाई तुम सोलो भी खेल सकते हो। और उसके लिए यार बस एक चीज़ याद रखना, किसी बंदे के साथ में हो जाना जो कि तुम्हें लगा कि अच्छा खेल रहा है। जे गेम में आपको पता लग ही जाएगा कौन सा बंदा अच्छा अच्छा खेलता रहता है, तो उसके साथ में घूमो, वो आपको यहाँ पे पूरा मैच जिता के देगा, आप उसको सपोर्ट करोगे।
जैसे
यहाँ पे आर्टिकुनो आ गया था तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा था, डिफेंड करने का काम कर रहा था। देखो मैं एक तरीके से डिफेंडर बन गया था, क्योंकि अगर यहाँ पे कोई भी बंदा आता तो मैं क्या करता उसको यहाँ पे स्लीप करवा देता। अब जैसे यहाँ पे दो बंदे आए, मुझे पता है दो बंदों को मैं मार तो नहीं सकता हूँ। अब यहाँ पे भी इसको थोड़ी देर के सुलाता हूँ और मेरे को पता है यहाँ पे कोई ना कोई अल्टी चलाएगा, तो मैं यहाँ पे अल्टी चला देता हूँ ताकि भाई ये सब यहाँ पे थोड़े सी देर के लिए स्टन हो जाए। और तब तक भाई यहाँ पे देखो ज़रूरा कुछ नहीं कर पाया और हम लोगों ने यहाँ पे आर्टिकुनो ले लिया। और भाई यहाँ पे सिंडर्स ने बाद में अल्टी मारी, उसकी गलती, तो उससे भी यहाँ पे कुछ नहीं हो पाया और ईजी एक मैच यहाँ पे जीत जाते। तो इस तरीके से यार तुम्हें थोड़ी थोड़ी सी मतलब बारीकियों को ध्यान देना होगा, थोड़ा यार गेम सेंस को इम्प्रूव करना होगा, क्योंकि भाई अगर आप सपोर्टर के साथ में खेलते हो तो आपका गेम सेंस इंप्रूव होना चाहिए। अब देखो यहाँ पे गोल गटर का यूज़ करके आया था तो मैंने इन दोनों को स्टन कर दिया। अब ये गोल गटर होने के बाद भी देखो यहाँ पे हमने इसको स्कोर नहीं करने दिया, क्योंकि भाई मैंने थोड़ी सी देर में इसको स्टन कर दिया, उस वजह से यहाँ पे गोल गटर से भी स्कोर नहीं कर पाया ड्रैगनाइट। और इस तरीके से भाई देखो यहाँ पे काफ़ी अच्छे पॉइंट के साथ में जीत जाते हैं और देखो एनिमे में यहाँ पे सरेंडर ही कर देते हैं। और देखो यहाँ पे मतलब मैंने एक यार सपोर्टर के साथ में टेन किल नो असिस्ट निकाल ली, जबकि मैं एक सपोर्टर था। और हमारी टीम में देखो कोई अच्छा नहीं खेल रहा था ज़्यादा, एक तो डिफेंडर अच्छा खेल रहा था ब्लास्टोइस, और एक मैं अच्छा खेल रहा था। और डिफेंडर के साथ में हमने सपोर्टर की टीम बनाई, डिफेंडर प्लस सपोर्टर, उसके बाद भी इतना अच्छा मैच में परफॉर्म करा। तो सोचो तुम एक अटैकर के साथ में करोगे तो कितना ज़्यादा अच्छा रहेगा।
और ये जरूर ध्यान रखना आपका अटैकर का मतलब हेल्थ कितना ज़्यादा होता है। अगर ज़्यादा होता है तो आप उसे ऐसे मतलब डिफेंडर तरीके से यूज़ कर सकते हो। अगर एल्डिगोस यूज़ करते हो तो आप भाई पीछे ही रहना, आगे मत जाना, उसका हेल्थ काफ़ी कम होता है। वो एक तरीके से बैक पीछे से सपोर्ट करता है और जो विग्लीटफ है, मिस्टर माइन है, ये आगे से सपोर्ट कर सकती है। प्लेजी भी भाई डिफेंडर की तरह खेल के भाई यहाँ पे सपोर्ट कर सकती है। और भाई अगर अभी तक आपके पास यहाँ पर टीम नहीं है तो ऊपर वाली वीडियो पर क्लिक करना और बाकी टिप्स की वीडियो के लिए नीचे वाली प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।